इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Salbair Resp 5 मिलीग्राम सॉल्यूशन तेजी से काम करने वाले ब्रोंकोडायलेटर या रिलीवर्स नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। It's used to treat the symptoms of asthma and chronic obstructive pulmonary diseases, यानी कि COPD, such as coughing, wheezing and breathlessness. Salbair Resp 5 milligram solution को रिलीवर इनहेलर्स कहा जाता है क्योंकि जब आपको आवश्यकता होती है तो यह सांस की समस्याओं से तुरंत राहत देता है। अधिकांश मामलों में आपको अपने लक्षणों को रोकने के लिए एक और इनहेलर दिया जाएगा, यानी कि एक प्रिवेंटर, और आपको हर दिन इसका उपयोग नियमित रूप से करना होगा। Salbair Resp 5 मिलीग्राम सॉल्यूशन तेजी से काम करता है और इसका प्रभाव कई घंटों तक बना रह सकता है। आप इसे दिन के किसी भी समय इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपको इसका इस्तेमाल तभी करना चाहिए जब आप खांसी, वीजिंग, सांस फूलना या छाती में जकड़न जैसे लक्षण देखते हैं, या आप कोई ऐसी गतिविधि करने जा रहे हैं जिसमें आपकी सांस फूलने की संभावना है। When an asthma attack happens, you should take the number of puffs your doctor recommends. Inhaler device के कई प्रकार होते हैं, इसलिए सुनिश्चित करें कि आप अपने इन्हेलर का सही इस्तेमाल करना जानते हैं, अन्यथा हो सकता है कि ये काम न करें। जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता तब तक इस दवा का इस्तेमाल बंद न करें। अगर आप रुकते हैं तो आपकी सांस की समस्याएं और भी खराब हो सकती हैं। Salbair Resp 5 मिलीग्राम सॉल्यूशन आमतौर पर सुरक्षित और असरदार है, लेकिन इससे कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जिनमें झटके लगना, सिरदर्द और तेज धड़कन शामिल हैं। ये साइड इफ़ेक्ट अक्सर खतरनाक नहीं होते और धीरे धीरे सुधार होना चाहिए क्योंकि आपके शरीर को दवा की आदत हो जाती है। अन्य दुर्लभ साइड इफ़ेक्ट हैं, और अगर आपको सीने में दर्द, बहुत गंभीर सिर दर्द या बहुत ज़्यादा चक्कर आते हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। यदि आपको हाई ब्लड प्रेशर, अतिसक्रिय थायराइड ग्रंथि, हृदय रोगों का इतिहास, डायबिटीज या ब्लड में पोटेशियम के कम स्तर जैसी कोई समस्या है तो Salbair Resp 5 मिलीग्राम सॉल्यूशन का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में बताना चाहिए ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि यह आपके लिए सुरक्षित है। इसके अलावा अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा के सेवन से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा से आपको चक्कर या कंपन महसूस हो सकता है, इसलिए जब तक आप ठीक ना हो जाएं ड्राइविंग, उपकरण या मशीन का इस्तेमाल न करें। धूम्रपान से बचें क्योंकि यह आपके फेफड़ों को नुकसान पहुंचाता है और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।